नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel शिक्षा सखा पर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कक्षा सात, विषय गणित, मार्च 2024 का प्रश्न पत्र। आज हम इस वीडियो में इस प्रश्न पत्र को हल करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको और जो विषय के पेपर हुए हैं उनकी भी मैंने वीडियो डाली हुई है। अगर आप उन्हें देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं प्रश्न पत्र की। पार्ट ए एमसीक्यू एक से पंद्रह सही उत्तर छांट कर लिखें। पहला प्रश्न है, रिक्त स्थान को भरें। माइनस तिरपन प्लस डैश बराबर माइनस तिरपन, तो इसमें आएगा चार ऑप्शन दिए गए हैं, first zero, second one, third option है टू, फोर्थ ऑप्शन है थ्री। तो इसका सही आंसर है वन, ज़ीरो। क्वेश्चन टू, तीन और ब्रैकेट में माइनस एक का गुणनफल ज्ञात कीजिए। चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है तीन, दूसरा ऑप्शन है दो, तीसरा ऑप्शन है माइनस दो और चौथा ऑप्शन है माइनस तीन। इसका सही उत्तर है माइनस तीन, यानी चौथा आंसर। प्रश्न तीन, भिन्न तीन बटे चार का दशमलव समतुल्य क्या है? फर्स्ट दिया हुआ है zero point two five, second दिया हुआ है ज़ीरो पॉइंट फाइव, थर्ड दिया गया है ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव और फोर्थ दिया गया है वन पॉइंट टू फाइव। तो इसका सही आंसर है ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव। प्रश्न चार, ज़ीरो पॉइंट टू मल्टीप्लाई सिक्स का मान ज्ञात कीजिए। चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है ज़ीरो पॉइंट दो, दूसरा है एक पॉइंट दो, तीसरा है ज़ीरो पॉइंट एक दो और चौथा है ज़ीरो पॉइंट छः। इसका सही आंसर है एक पॉइंट दो। क्वेश्चन पाँच, निम्नलिखित डेटा की परिसर ज्ञात कीजिए। दो, तीन, पाँच, छः, नौ, चार। चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है छः, दूसरा ऑप्शन है सात, तीसरा ऑप्शन है आठ और चौथा ऑप्शन है नौ। तो इसका सही आंसर है सात। प्रश्न छः, निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। एक, दो, छः, चार, पाँच, चार, पाँच, चार, छः, पाँच, चार। चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है दो, दूसरा ऑप्शन है तीन, तीसरा ऑप्शन है चार और चौथा ऑप्शन है पाँच। इसका सही उत्तर है चार। प्रश्न सात, एन का मान ज्ञात कीजिए। एन प्लस पाँच बराबर उन्नीस। चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है चौदह, दूसरा ऑप्शन है पंद्रह, तीसरा ऑप्शन है बीस, चौथा ऑप्शन है चौबीस। इसका सही उत्तर है चौदह। प्रश्न आठ, y का मान ज्ञात कीजिए। Y माइनस चार बराबर माइनस सात। पहला ऑप्शन दिया गया है दो, दूसरा ऑप्शन तीन, तीसरा ऑप्शन माइनस दो, चौथा ऑप्शन माइनस तीन। तो इसका सही आंसर है माइनस तीन।
प्रश्न नौ, बीस डिग्री कोण का पूरक कोण है। चार ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है बीस डिग्री, दूसरा ऑप्शन पचास डिग्री, तीसरा ऑप्शन सत्तर डिग्री, चौथा ऑप्शन नब्बे डिग्री। इसका सही उत्तर है सत्तर डिग्री। प्रश्न दस, वह कोण चुने जो इसके संपूरक के बराबर है। ऑप्शन है पहला तीस डिग्री, दूसरा ऑप्शन पैंतालीस डिग्री, तीसरा ऑप्शन पचास डिग्री, चौथा ऑप्शन नब्बे डिग्री। तो इसका सही उत्तर है नब्बे डिग्री। प्रश्न ग्यारह, एक त्रिभुज की कितनी माध्यिकाएं होती हैं? पहला ऑप्शन जीरो, दूसरा ऑप्शन एक, तीसरा ऑप्शन दो, चौथा ऑप्शन तीन। इसका सही आंसर है तीन। प्रश्न बारह, त्रिभुज के आंतरिक कोणों का योग होता है। पहला ऑप्शन सौ डिग्री, दूसरा ऑप्शन एक सौ पचास डिग्री, तीसरा ऑप्शन एक सौ अस्सी डिग्री और चौथा ऑप्शन तीन सौ साठ डिग्री। इसका सही आंसर है एक सौ अस्सी डिग्री, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है। प्रश्न तेरह, एक बटे चार को प्रतिशत में बदलें। पहला है पच्चीस प्रतिशत, दूसरा है पचास प्रतिशत, तीसरा ऑप्शन साठ प्रतिशत, चौथा ऑप्शन अस्सी प्रतिशत। इसका सही उत्तर है पच्चीस प्रतिशत। एक बटे चार गुना सौ करेंगे, सौ को चार से काटेंगे तो उत्तर आएगा पच्चीस प्रतिशत। प्रश्न चौदह, बीजीय व्यंजक सात एक्स वाई प्लस पाँच है। एक एक पद, दूसरा ऑप्शन द्विपद, तीसरा ऑप्शन त्रिपद, चौथा ऑप्शन उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है दूसरा द्विपद। प्रश्न पंद्रह, पैंतालीस बटे तीस का मानक रूप है। ऑप्शन फर्स्ट दो बटे तीन, दूसरा ऑप्शन तीन बटे दो, तीसरा ऑप्शन पंद्रह बटे तीस, चौथा ऑप्शन पैंतालीस बटे तीस। इसका सही उत्तर है तीन बटे दो, यानी हम इसे पंद्रह के पहाड़े से काटेंगे तो तीन बटे दो आ जाएगा। पार्ट बी क्वेश्चन सोलह, तीन बटे चार और नौ बटे सोलह समतुल्य हैं। इसमें हमें सत्य और असत्य बताने हैं, तो ये असत्य है। प्रश्न सत्रह, क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुना आधार गुना ऊंचाई त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र है, ये सत्य है। प्रश्न अठारह, सी बराबर टू पाई आर वृत्त की परिधि ज्ञात करने का है, ये सत्य है। प्रश्न उन्नीस, दो का घात छः का मान चौंसठ है, ये सत्य है। प्रश्न बीस, माइनस चार ब्रैकेट बंद की घात तीन का मान माइनस बत्तीस है, ये असत्य है। प्रश्न इक्कीस, उपर्युक्त चिन्ह घन का जाल है, ये असत्य है। प्रश्न बाईस, निम्नलिखित आकृति में एक से अधिक क्रम की घूर्णन समरूपता है, ये सत्य है। प्रश्न तेईस, खाली स्थान भरने हैं। तेईस, साधारण ब्याज का सूत्र है पी गुना आर प्रतिशत गुना टी बटे सौ। प्रश्न चौबीस, वाई से जेड घटाने के लिए एक बीजगणितीय व्यंजक वाई घटा जेड है। प्रश्न पच्चीस, यदि m बराबर दो तो m माइनस दो का मान क्या है, तो इसमें लिखेंगे zero. Part C, very short answer type question छब्बीस से तैंतीस तक।
तो प्रश्न छब्बीस है, पूर्णांकों का एक युग्म लिखिए जिसका योग माइनस सात है। तो इसका लिखेंगे हम माइनस आठ प्लस वन, माइनस आठ के से प्लस का एक जाएगा तो माइनस के सात बचेंगे। प्रश्न सत्ताईस, तेरह भाग ब्रैकेट बड़ी छोटी माइनस दो छोटी ब्रैकेट बंद जमा एक बड़ी ब्रैकेट बंद का मान ज्ञात कीजिए। तो इसको हम लिखेंगे पहले तेरह भाग बड़ी ब्रैकेट छोटी ब्रैकेट को हटाएंगे तो माइनस दो प्लस एक और बड़ी ब्रैकेट बंद, तेरह भाग अंदर माइनस के दो से प्लस का एक जाएगा तो माइनस का एक बचेगा और तेरह बटे एक आएगा जब हम इसे खोलेंगे और माइनस का निशान आएगा तो इसका उत्तर है माइनस तेरह। प्रश्न अट्ठाईस, मान ज्ञात कीजिए तीन गुना पाँच सही एक बटे पाँच। तो इसका हल करेंगे हम तीन गुना पच पच पच्चीस और एक छब्बीस बटे पाँच और इन्हें हम गुना करके लिखेंगे तो अठहत्तर बटे पाँच आएगा और जब भिन्न में हल करेंगे तो पंद्रह सही तीन बटे पाँच उत्तर आएगा। प्रश्न उनतीस, एम का मान ज्ञात कीजिए तो तीन एम बटे पाँच बराबर छः। इसे जब हम हल करेंगे तो छः बटे एक लिख देंगे और क्रॉस से गुना करेंगे तो तीन एम बराबर छः गुना पाँच बराबर आया तीस। एम इधर रहने देंगे और तीन को उधर ले जाएंगे, एम इधर तीन जो ये तीन है ये गुना में है, जब इस साइड आएगा तो भाग में हो जाएगा तो तीस बटे तीन, तीन से के पहाड़े से काट देंगे, उत्तर आएगा दस। प्रश्न तीस, एक समीकरण स्थापित करें, किसी संख्या के आठ गुना में चार जोड़ने पर साठ प्राप्त होता है। तो इसमें देखिए आठ एक्स जमा चार बराबर साठ, आठ एक्स बराबर साठ माइनस चार बराबर आया छप्पन, एक्स बराबर छप्पन बटे आठ। जब हम इसे काटेंगे तो उत्तर आएगा सात। प्रश्न इकतीस, यदि एक समानांतर एम है तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। तो ये देखिए एक्स का मान है सत्तर डिग्री। प्रश्न बत्तीस, बाह्य कोण एक्स का मान ज्ञात कीजिए। तो बाह्य कोण का होगा 110 डिग्री। प्रश्न तैंतीस, अनुपात तीन अनुपात एक के प्रत्येक भाग को प्रतिशत में बदलें। योग तीन जमा एक बराबर चार, पहला भाग है तीन बटे चार गुना सौ, तो चार के पहाड़े सौ को काटेंगे पच्चीस, पच्चीस या पचहत्तर। दूसरा भाग एक बटे चार गुना सौ, चार से काटेंगे पच्चीस आएगा, तो एक भाग पचहत्तर है, दूसरा भाग पच्चीस है। Part D short answer type question. चौंतीसवां प्रश्न है, मान ज्ञात कीजिए तीन बटे तेरह भाग ब्रैकेट माइनस चार बटे पैंसठ ब्रैकेट बंद। तो इसे अब हम हल करेंगे तीन बटे तेरह गुना पैंसठ बटे माइनस चार, क्योंकि पहले भाग का निशान था, गुना करने पर रकम पलट जाती है, तो इसलिए तीन बटे तेरह गुना पैंसठ बटे माइनस चार। इन्हें जब काटेंगे तो तेरह के पहाड़े से पैंसठ कटेगा पाँच आएगा। अब गुना कर लेंगे तो माइनस के पंद्रह बटे चार आंसर आएगा।
प्रश्न पैंतीस, p बराबर माइनस टू है तो चार पी प्लस सात का मान ज्ञात कीजिए। तो इसे हल करेंगे, चार ब्रैकेट में माइनस दो प्लस सात बराबर आठ जमा सात, उत्तर आएगा माइनस एक। प्रश्न छत्तीस, निम्नलिखित को घातांकीय रूप में व्यक्त करें। तो यहाँ पर देखिए पाँच है पाँच बार, तो पाँच की घात पाँच लिखेंगे, छः तीन बार है, सात भी तीन बार है, तो उसे इस तरह से लिखेंगे, छः की घात तीन, सात की घात तीन और गुना का निशान। प्रश्न सैंतीस, आकृति के लिए घूर्णन समिति का क्रम ज्ञात करें। तो यहाँ पर देखिए तीन सौ साठ बटे नब्बे काटेंगे तो आएगा चार और नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। प्रश्न अड़तीस, निम्नलिखित संख्या को मानक रूप में लिखें। उनतालीस हजार सतासी दशमलव आठ, तो इसको लिखेंगे हम तीन दशमलव नौ जीरो आठ सात आठ गुना दस हजार। आगे लिखेंगे तीन दशमलव नौ जीरो आठ सात आठ गुना दस की घात चार, ये इसका आंसर है। प्रश्न उनतालीस, दी गई आकृति में शीर्षों, फलकों और किनारों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो इसमें देखिए शीर्ष दस हैं, फलक आठ हैं और किनारे पंद्रह हैं। प्रश्न चालीस, माइनस एक और जीरो के बीच तीन परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। तो वो संख्याएँ है माइनस तीन बटे चार, माइनस दो बटे चार और माइनस एक बटे चार। ये इसका आंसर है। Part E long answer type question बयालीस से चवालीस हल करें। बयालीसवां क्वेश्चन है, प्रथम सत्र और द्वितीय सत्र में एक छात्र का प्रदर्शन दिया गया है, एक दोहरा दंड आलेख बनाएँ। तो ये देखिए ग्राफ बना हुआ है, फर्स्ट सेमेस्टर टर्म लिखा हुआ है और सेकंड टर्म, और इंग्लिश में है पहले सड़सठ, बाद में सत्तर, हिंदी में बहत्तर, सेकंड में पैंसठ, मैथ में फर्स्ट में अट्ठासी, सेकंड में पचानवे, साइंस में फर्स्ट में इक्यासी, सेकंड में पिचासी और सोशल साइंस में फर्स्ट में है तिहत्तर और सेकंड में है पचहत्तर। तो इसका हम दंड आलेख बनाएंगे। तो देखिए इस तरह से वो दंड आलेख बनेगा दोहरा। ये अंग्रेजी है सबसे पहले, इसमें देखिए दो बने हैं, हिंदी में भी दो बने हैं, गणित में भी दो बने हैं, विज्ञान में भी दो बने हैं और सामाजिक विज्ञान में भी दो बने हैं। इसी तरह से आपको बनाना है। प्रश्न तिरतालीस, एक घनाभ के आयाम पाँच सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर हैं। एक सममितीय रेखा चित्र और एक तिरछा रेखा चित्र बनाएं। तो मैंने आगे इसे बनाकर आपको दिखाया है। तो यहाँ पर देखिए ये है सममितीय रेखा चित्र। तो एक तो एक तो घनाभ इस तरह से बनेगा और जो दूसरा तिरछा रेखा चित्र बनेगा वो इस तरह से बनेगा। पाँच सेंटीमीटर की रेखा है, तीन सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर, इस तरह से बनेगा।
प्रश्न चवालीस, एक वृत्त की परिधि तेरह दशमलव चार सेंटीमीटर है, वृत्त की त्रिज्या और क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले परिधि है तेरह दशमलव चार सेंटीमीटर, त्रिज्या बराबर परिधि बटे टू पाई, तो तेरह दशमलव चार बटे दो गुना तीन दशमलव चौदह बराबर एक सौ चौंतीस। इसका दशमलव हटाने के लिए नीचे हम दस लगा देंगे, तो एक सौ चौंतीस गुना सौ बटे दो गुना तीन सौ चौदह गुना दो, नीचे तीन दशमलव चौदह में दशमलव हटाने के लिए ऊपर हमने सौ लगा दिया। तो जब हम इसे काटेंगे तो उत्तर आएगा हमारा तीन सौ पैंतीस बटे एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। अब आगे हम वृत्त का क्षेत्रफल निकालेंगे, वो उसका सूत्र है पाई आर स्क्वायर. तो तीन दशमलव चौदह गुना तीन सौ पैंतीस बटे एक सौ सत्तावन गुना एक सौ पैंतीस बटे सत्तावन, एक सौ सत्तावन, तो बराबर करेंगे, दशमलव हटाने के लिए नीचे सौ लगा देंगे, तीन सौ चौदह बटे सौ गुना तीन सौ पैंतीस बटे एक सौ सत्तावन गुना तीन सौ पैंतीस बटे एक सौ सत्तावन। जब हम इन्हें काट देंगे तो उत्तर आएगा हमारा चार हज़ार चार सौ नवासी बटे तीन सौ चौदह वर्ग सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हमारा प्रश्न पत्र पूरा हो गया है। आप इससे मिलान करके अपने नंबर जान सकते हैं कि आपके कितने नंबर आ सकते हैं। तो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.